नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का पीसीएस मार्गदर्शन में। मैं अनुराग चौधरी। आज हम राजव्यवस्था खंड के अंतर्गत चर्चा करेंगे संविधान की प्रस्तावना की। संविधान की प्रस्तावना की चर्चा में देखिए, सबसे पहले देखते हैं संविधान की प्रस्तावना क्या है। संविधान की प्रस्तावना है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास मिति मार्गशीर्ष शुक्ला संवत शुक्ला सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के चार मूल तत्व हैं, जिनमें पहला है संविधान भारत के लोगों से शक्ति अधिग्रहित करता है। मतलब ये कि संविधान की जो शक्ति है वो भारत की जनता है। भारत एक संप्रभ समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक व गणतंत्रात्मक राजव्यवस्था वाला देश है। संविधान का उद्देश्य न्याय, स्वतंत्रता, समता व बंधुत्व स्थापित करना है और यह 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की तिथि का उल्लेख करती है। आइए देखते हैं संविधान की प्रस्तावना के संबंध में। सर्वप्रथम अमेरिकी संविधान में प्रस्तावना को सम्मिलित किया गया था। संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना का आधार पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव है, जिसे उन्होंने 13 दिसंबर 1946 को संविधान निर्मात्री सभा में प्रस्तुत किया था। बयालीसवें संशोधन 1976 द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए शब्द समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता हैं। बहुत बार पूछता है, तीन शब्द जोड़े गए हैं, समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता। हमारी प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्शों को फ्रांस की क्रांति जो सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक हुई थी, वहाँ से लिया गया है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्श। सामाजिक न्याय का अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति के साथ जाति, लंग, जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव के समान व्यवहार करना। प्रस्तावना के अनुसार एक लोकतांत्रिक राज व्यवस्था की परिकल्पना की गई है, जिसमें सर्वोच्च शक्ति जनता के हाथ में निहित है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में गणतंत्र का अर्थ है भारत का प्रमुख अर्थात राष्ट्रपति चुनाव के जरिए सत्ता में आता है, न कि उत्तराधिकारिता या वंशानुगत के आधार से। के एम मुंशी के अनुसार स्वतंत्रता प्रस्तावना संविधान की राजनीतिक कुंडली है। यह हमारी संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य का भविष्यफल भी है। अर्नेस्ट बार्कर प्रस्तावना को संविधान का कुंजी नोट कहते हैं।
बेरूबारीवाद 1960 में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान में निहित सामान्य प्रयोजन को दर्शाता है, इसलिए यह संविधान निर्माताओं के मस्तिष्क के लिए एक कुंजी है। इसके उद्देश्य के बारे में व्याख्या करते हुए उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। केशवानंद भारती में पूर्व निर्णय को बदलते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने इसे संविधान का अभिन्न भाग बताया है। प्रस्तावना संविधान का अति महत्वपूर्ण हिस्सा है और संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित महान विचारों को ध्यान में रखकर संविधान का अध्ययन किया जाना चाहिए। प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है, परंतु प्रस्तावना का वह भाग जो बुनियादी ढांचे के भाग है उसे संसद द्वारा नहीं बदला जा सकता है। बुनियादी ढांचा या आधारभूत ढांचे का सिद्धांत। एल I C of India मामले में उन्नीस सौ पंचानवे में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान का आंतरिक हिस्सा है। बोम्मई मामले में न्यायमूर्ति रामास्वामी ने कहा कि उद्देशिका संविधान का अभिन्न भाग है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था, संघात्मक ढांचा, राष्ट्र की एकता और अखंडता, धर्मनिरपेक्षता, समाजवाद, सामाजिक न्याय तथा न्यायिक पुनर्विलोकन संविधान के बुनियादी तत्वों में से एक हैं। अब तक प्रस्तावना में केवल एक बार बयालीसवें संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत संशोधन किया गया है, जिसके जरिए इसमें तीन नए शब्द समाजवादी, पंथ निरपेक्ष एवं अखंडता को जोड़ा गया है। इस संशोधन को वैध ठहराया गया। भारती चंद्र बनाम मैसूर राज्य के मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि निदेशक तत्व तथा मूल अधिकारों को भी उद्देशिका में प्रतिष्ठित उद्देश्यों के प्रकार से अधिक अच्छी तरह समझा जा सकता है। अब यह स्वीकार कर लिया गया है कि उद्देशिका में समाविष्ट संविधान के बुनियादी तत्व उसकी विशेषताओं को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के किसी संशोधन द्वारा उल्टा नहीं किया जा सकता। धर्मनिरपेक्ष राज्य वह राज्य है जो धर्म के मामलों में तटस्थ रहता है और इस तरह उसका अपना कोई विशेष धर्म नहीं होता है। उदाहरण के लिए अमेरिका और भारत। उल्लेखनीय है कि प्रस्तावना न तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है और न ही उसकी शक्तियों पर प्रतिबंध लगाने वाला। यह गैर न्यायिक है, अर्थात इसकी व्यवस्थाओं को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। आइए देख लेते हैं भारतीय संविधान के क्या स्रोत हैं। भारत के संविधान पर संसार के प्रमुख संविधानों की स्पष्ट छाप दिखाई देती है। हमारे संविधान का मूल ढांचा ब्रिटेन की राजनीतिक व्यवस्था पर आधारित है, परंतु यह किसी देश की राजव्यवस्था का पूर्णतः अंधानुकरण न करते हुए अपनी राष्ट्र की परिस्थितियों के अनुसार अनेक संविधानों से अपनाए गए सिद्धांतों का सम्मिश्रण है। प्रस्तावना के शब्द जो हम भारत के लोग शुरुआत हुआ है वो लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। मूल अधिकार अमेरिका से लिए गए हैं। मूल कर्तव्य पूर्व सोवियत संघ से लिए गए हैं। निदेशक तत्व की व्यवस्था आयरलैंड के संविधान से ली गई है। समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, संघीय व्यवस्था कनाडा से तथा न्यायिक पुनर्विलोकन भी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। संसदीय व्यवस्था जैसा आप सभी जानते हैं ब्रिटेन से लिया गया है। विधि के समक्ष समता ब्रिटेन से, विधि का शासन ब्रिटेन से ही लिया गया है और विधि का समान संरक्षण शब्द अमेरिका के संविधान से लिया गया है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा, अमेरिका से लिया गया है और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए जाने की प्रक्रिया ब्रिटेन के संविधान से है।
सातवीं अनुसूची की अनुसूची सूचियाँ जो हैं वो कनाडा संसद प्रणाली पर निर्वाचित कनाडा संसद प्रणाली पे है और मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति के कृत्य आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। केंद्र राज्य संबंध कनाडा से है। अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होना वो कनाडा से, उसकी जो हमारी संघीय शासन की विशेषताएं हैं उसमें अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होती हैं, वो कनाडा से लिया गया है। आपात उपबंध जर्मनी से लिए गए हैं और संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के विचारार्थ विधेयक सुरक्षित रखने का प्रावधान कनाडा से लिया गया है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति और राज्यपाल का राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करना कनाडा से लिया गया है। राज्य विधानमंडल द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन आयरलैंड से लिया गया है। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया इंपॉर्टेंट है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान के संविधान से ली गई है। और राज्यसभा में कला, समाज सेवा, साहित्य, विज्ञान के आधार पर सदस्यों का मनोनयन आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। राष्ट्रपति का अभिभाषण ब्रिटेन के संविधान से है और प्रस्तावना की विशिष्ट भाषा जो है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। द्विसदनात्मक व्यवस्था ब्रिटेन के संविधान से तथा राष्ट्रपति पे महाभियोग संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है और संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। गणतंत्र प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आधार आदर्श जो हैं वो फ्रांस के संविधान से लिए गए हैं। तो ये भारतीय संविधान के मूल स्रोत थे, कहाँ कहाँ से संविधान, ऐसे तो मूल स्रोत में काफ़ी हद तक वही व्यवस्थाएं अपना ली गई हैं जो भारतीय शासन अधिनियम 1935 का अधिनियम था, वहाँ से भारतीय संविधान में ढेर सारी व्यवस्थाएं अपनाई गई हैं। तो ये था भारतीय संविधान की प्रस्तावना, उसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं, भारतीय संविधान के स्रोत हमने देख लिया। और आगे के वीडियोज़ के लिए थोड़ा सा इंतज़ार करिए ये और अपनी तैयारी में लगे रहिए। धन्यवाद।